यूपी में विधानसभा चुनाव के पहले चरण में जाटलैंड इलाके में वोटिंग के बाद अब सियासी दलों का इम्तिहान पश्चिमी यूपी और रुहेलखंड के इलाके की मुस्लिम बेल्ट सीटों पर है। यूपी चुनाव के दूसरे चरण में नौ जिलों की पचपन सीटों पर पाँच सौ छियासी प्रत्याशी मैदान में हैं, जहां पर 14 फरवरी यानी सोमवार को मतदान है। 2022 की यूपी चुनाव में बीजेपी के लिए दूसरा चरण सबसे ज़्यादा चुनौतीपूर्ण माना जा रहा है। दूसरे चरण में पश्चिमी यूपी के सहारनपुर, बिजनौर और अमरोहा जिलों की सीटों पर चुनाव है, तो रुहेलखंड इलाके के संभलपुर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, बदायूं और शाहजहांपुर जिले में वोटिंग होना है। दूसरे चरण की जिन पचपन सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, उसमें अड़तीस सीटों पर बीजेपी का कब्जा है, जबकि पंद्रह सीटें सपा के पास हैं और दो सीटों पर कांग्रेस को जीत मिली थी, जबकि bsp का सुपड़ा यहां पूरी तरह साफ हो गया था। दूसरे चरण में जिन इलाकों की सीटों पर चुनाव है, उन पर मुस्लिम वोटरों की बहुलता मानी जाती है। यहां पर जाट और मुस्लिम वोटों के साथ साथ कुर्मी और लोध वोटर निर्णायक भूमिका में हैं, तो सैनी, मौर्य और दलित वोटर किंग मेकर की भूमिका में हैं। सपा का ये पुराना गढ़ रहा है। सपा ने 2017 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ तो 2019 के लोकसभा चुनाव में bsp के साथ गठबंधन किया था। दोनों ही चुनाव में इन 55 सीटों पर बीजेपी के मुकाबले गठबंधन की सियासत को लाभ मिला था। बता दें कि 2017 में हुए चुनाव में सपा और कांग्रेस ने मिलकर साथ लड़ा था, जिसका नतीजा रहा कि मुरादाबाद मंडल में सपा का पलड़ा भारी रहा, जबकि बाकी इलाकों में बीजेपी ने सपा से ज़्यादा बेहतर प्रदर्शन किया था। बरेली में सपा का खाता भी नहीं खुल सका था। पिछले चुनाव में जहां सपा और कांग्रेस को कुल सत्रह सीटों पर जीत मिली थी, उनमें से 16 मुस्लिम प्रत्याशी थे। पिछले चुनाव के दौरान सपा के खाते में आने वाली 15 सीटों में से 10 पर मुस्लिम विधायक बने थे, जबकि कांग्रेस को मिलने वाली दो सीटों में एक मुस्लिम, दूसरा सैनी समाज से विधायक था। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में इस इलाके की 11 संसदीय सीटों में सात सीटों पर bsp सपा गठबंधन ने जीत दर्ज की थी। इनमें से चार सीटें सहारनपुर, नगीना, बिजनौर और अमरोहा में bsp ने जीत दर्ज की थी, जबकि तीन सीटें संभलपुर, मुरादाबाद, रामपुर सपा ने जीत हासिल की थी। इससे एक बात साफ है कि इस गढ़ में मुस्लिम जाट और दलित वोटरों के गठजोड़ का फार्मूला कामयाब हुआ था। हालांकि 2022 के विधानसभा चुनाव में सपा, bsp और कांग्रेस तीनों अलग अलग किस्मत आजमा रहे हैं, लेकिन सपा ने आरएलडी के साथ गठबंधन कर रखा है। वहीं bsp ने इस इलाके की ज़्यादातर सीटों पर मुस्लिम उम्मीदवार उतारे हैं, तो कांग्रेस और असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम ने भी मुस्लिम प्रत्याशियों पर ही दांव लगाया है। Desk report, DK news.